हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त क्लास को। आप लोगों की मोस्ट डिमांडेड क्लास थी कि सर पेपर आ गया है 2024 का, तो जल्दी से अब उस पर एक वीडियो बना दीजिए जिससे हम लोग अच्छे से तैयारी कर पाएँ। और मैं आप लोगों के लिए इस बार बताऊँ, क्योंकि इस बार रणनीति और भी महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि देखिए पेपर का पैटर्न चेंज हो गया है। तो पेपर का पैटर्न चेंज हो गया तो आपको अब कैसे तैयारी करनी है, अब पहले जो strategy अपनाई जाती थी उसमें थोड़ा सा परिवर्तन करना है। और देखिए वैसे जब भी रिजल्ट आता है तो इंग्लिश मीडियम वाले तो मज़े लेते हैं, लेकिन हिंदी मीडियम वालों के जो हिंदी मीडियम वाले होते हैं उनके बीच में एकदम मातम छाया छा जाता है। तो हिंदी मीडियम का रिजल्ट है क्यों नहीं आता है, आज हम लोग बहुत सा विस्तार में बात करेंगे, पूरा का पूरा हम लोग डिटेल एनालिसिस करेंगे, विद डेटा बात करेंगे। ऐसे डेटा के साथ में कोई बात नहीं करता है, हम आपको डेटा के साथ बताएंगे। हर बार जब भी रिजल्ट आता है तो हिंदी मीडियम वाले बेचारे रोने लगते हैं, सबसे पहले तो आयोग को कोसने लगते हैं। तो क्या हमेशा आयोग को ही हम कोसते रहें या फिर हम अपने अंदर थोड़ी सी गलतियों को झांकें, उनमें थोड़ा सा सुधार करें और सिलेक्शन लेकर के हम भी बल्ले बल्ले करें, क्यों ऐसा नहीं कर सकते क्या हम? तो आज हम उस पर भी बात करेंगे। देखिए सबसे पहले बात करें, कॉम्पिटिशन है वो बहुत टफ होता चला जा रहा है। जैसे आप देखिए पहले 2012 का इधर है डेटा, लगभग में 5 लाख लोग के करीब में फॉर्म पीटी का फॉर्म है वो लगभग 5 लाख लोग डालते थे। लगातार आप देखिए फॉर्म बढ़ते चले जा रहे हैं, अब लगभग में 10-11 लाख, ये 2019 तक का ही डेटा है, अब लगभग में 10-11 लाख तक फॉर्म पड़ जाते हैं। और उसमें से आधे लोग हैं, आधे से थोड़े कम हैं, वो पेपर देते हैं प्रीलिम्स का। और उसमें से क्वालिफाई कितने करते हैं तो आप इधर देख सकते हैं, क्वालिफाई कितने करते हैं, मेंस कितने देते हैं, इंटरव्यू कितने देते हैं, फाइनल, फाइनल सिलेक्शन कितना होता है। फाइनल सिलेक्शन होता है आप, आप जा, जानते हैं सिर्फ 3 नंबर में तो अब आ रही हैं, 3 नंबर में, 3 डिजिट्स में नौकरियां आ रही हैं, मतलब लगभग में 800, 900, 1000, 1100 मैक्सिमम ऐसी ही नौकरियां आ रही हैं। लेकिन ये जो सारी नौकरियां होती हैं केवल आईएएस की नहीं होती हैं, आप लोग जानते होंगे लगभग में 180 के करीब में आईएएस की सीटें होती हैं और इसमें आईपीएस की भी कुछ होती हैं लगभग में 150 के करीब में, और आईएफएस की थोड़ी कम होती है लगभग में 52-53, हर साल इतनी सीटें आती हैं। इसके अलावा ग्रुप ए और ग्रुप बी की बहुत सारी वैकेंसी होती है, तब मिला करके इतनी सारी वैकेंसी बनती है। हम लोग बात करते हैं 2020 का जो डेटा पूरा उपलब्ध है, मैंने इस पर डिटेल वीडियो भी बनाई थी, आप लोगों ने उस टाइम भी देखा होगा, जो कुछ लोग जो हमसे पुराने जुड़े हुए हैं, हम इस पर देख लेते हैं आखिर हिंदी मीडियम वालों के अंदर कहाँ पर लूप होल है, भाई हिंदी मीडियम का रिजल्ट का नहीं आता। जान के हैरानी होगी आपको कि टॉप 50 में हिंदी मीडियम का कभी कभार ही देखने को मिलता है, ऐसे घूम-, घूमते टहलते हुए कि इस बार टॉप 50 में हिंदी मीडियम का नाम आ गया, टॉप 1 2 का तो भूल ही जाओ। लेकिन ये ट्रेंड है 2013 के बाद से चेंज हुआ है। 2013 से पहले हिंदी मीडियम वालों की भावाई थी, एकदम एकदम उनका क्या था, वर्चस्व था। लेकिन 2013 के बाद क्या हो गया कि हिंदी मीडियम वाले अब तो ढूंढे से भी नहीं मिलते हैं। पहले हम लोग देख लेते हैं, देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर देखिए लगभग में 10 लाख के करीब में फॉर्म पड़ते हैं। इसमें प्रीलिम्स का कितना पेपर देते हैं, लगभग में 4 लाख के करीब में लोग हैं वो प्रीलिम्स का पेपर देते हैं, पीटी के एग्जाम में बैठते हैं। और इसमें पीटी कितने लोग क्वालिफाई करते हैं? लगभग में दस हज़ार के करीब में पीटी क्वालिफाई करते हैं। और देखिए जो दस हज़ार लोग पीटी क्वालिफाई करते हैं, यहाँ से ही देखिए थोड़ा सा ज़रूरी हो जाता है। यहाँ पर हिंदी मीडियम का जो जो लोग हैं वो लगभग में एक हज़ार के करीब में लोग हैं वो हिंदी मीडियम क्वालिफाई करते हैं। लेकिन इंग्लिश मीडियम के वहीं पर आप देखिए लगभग में दस हज़ार लोग के करीब में तो इंग्लिश मीडियम के ही होते हैं। यानी कि हिंदी मीडियम का रिजल्ट क्यों कम है? अब आप लोग समझ जाएंगे हिंदी मीडियम का रिजल्ट इसलिए कम है क्योंकि वे पीटी ही क्वालिफाई नहीं कर पाते भाई। आगे के तो चरण छोड़ ही दीजिए, आगे के चरणों की बात हम उस टाइम भी किए थे। लेकिन अभी यहाँ पर ज़रूरी है कि जब देखिए इतने कम मेंबर, इधर देखिए दस हज़ार, इधर देखिए हज़ार, तो इंग्लिश मीडियम वालों का रिजल्ट अच्छा क्यों ना जाए। अब आखिर यहाँ पर एक बात उठती है कि बच्चे हैं वो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं वो पीटी क्वालिफाई क्यों नहीं कर पाते। हम आज हम इस पर बहुत सा विस्तार में बात करेंगे। एक तो मैक्सिमम लोग हैं वो सी सी I T qualify नहीं कर पाते, हिंदी मीडियम वाले हैं बहुत ज़्यादा, फिर हल्ला हू किया था, फिर जाकर के 2016 में जाकर के फिर इंग्लिश को हटा दिया गया था, सी सेट से इंग्लिश को हटा दिया गया था। पहले तो सी सेट के भी नंबर जुड़ने लगे थे, आप लोग जानते होंगे, फिर हल्के हल्के हिंदी मीडियम वालों ने विरोध विरोध किया, फिर सी सेट में थोड़ा सा संशोधन किया गया। आज भी सी सेट है वो बहुत बड़ी समस्या बनी हुई है हिंदी मीडियम वालों के लिए, लेकिन सी सेट पर भी हमको ध्यान देना हो क्योंकि इस साल तो नहीं हटने वाला, तो हम लोग धरना प्रदर्शन तो नहीं कर सकते। तो देखिए अभी हमारे पास में देखिए इस बार जो पेपर है वो 26 मई को पेपर है। तो अभी देखिए मैं वैसे वीडियो तो पहले ही बना दे रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर हम 10 फरवरी से ले इसको देखते हैं। 10 फरवरी से लेकर के 25 मई के बीच में जो समय है वो हमारे पास में लगभग में 105 दिन का है। 105 दिन भी नहीं, हम कितना दिन लेते हैं, लगभग में 100 दिन का समय लेते हैं। यानी कि 100 दिन की हमारी क्या strategy होनी चाहिए, क्या रणनीति होनी चाहिए जिससे हमारा पेपर बहुत आसानी से क्वालिफाई हो जाए। ओके, चलिए हम लोग सविस्तार में बात करते हैं। देखिए जब आप लोग मॉक टेस्ट देते होंगे, टेस्ट देते होंगे, उसमें आपके लगभग में 30, 35, 32 के करीब में, कभी 25 के क्वेश्चन, कभी 30 क्वेश्चन सही हो पाते होंगे। आप लोग डिमोरलाइज, यार इस बार क्या करें, पेपर के लिए दो ढाई महीना ही बचा है, लेकिन क्वेश्चन जब देखते हैं तो 30 ही सही निकलते हैं 100 में से। बड़ी समस्या वाली बात है कि 100 क्वेश्चन है, इन 100 क्वेश्चन में से लगभग में 30 ही सही निकल रहे, क्या इस बार सिलेक्शन नहीं होगा क्या, क्या करें। तो चलिए हम लोग बात करते हैं। देखिए सिलेक्शन के पीटी क्वालिफाई करने के लिए लगभग में आपके कितने क्वेश्चन सही होने चाहिए, 50 क्वेश्चन के करीब में आपके सही होने चाहिए। वैसे तो क्वेश्चन मेरिट तो कम ही जाती है, मतलब 47, 48, 49 जनरल की जाती है, और अगर ओबीसी, एससी, एसटी की बात करें तो वो तो और कम चली जाती है, मतलब 43 से लेकर के आप लोग समझ सकते हैं 47, 48, 49 तक। लेकिन हम लोग 50 के एवरेज लेकर के भी चलें कि हमारा टारगेट है 50 क्वेश्चन सही करने का, यानी कि 50 क्वेश्चन जिसके सही हैं, 50 प्लस मतलब 50, 51, 52 सही करके आइए। फिर आप लोग क्या करिए, एकदम बल्ले बल्ले करिए, मेंस की तैयारी करिए दिन रात एकदम दूध पी करके। अब देखिए यहाँ पर आप लोग जब मॉक टेस्ट देते हैं तीस ही सही हो रहे भाई, क्या करें, यानी कि अभी आपको कितनी जरूरत है, कम से कम 20 क्वेश्चन की जरूरत है।
यानी कि 20 क्वेश्चन आपको और इनको तैयार करना है कि 20 क्वेश्चन और ज़्यादा आपके सही होने लगे। अब देखिए ये 20 क्वेश्चन जो आपके सही होने लगे, अभी लोग सोच रहे हैं यार इस बार सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। अरे क्यों नहीं हो पाएगा भाई सिलेक्शन? हिंदी मीडियम वाले हैं, बहुत सारी कमियां करते हैं, सभी कमियों पर आज बात करेंगे, पूरे डेटा के साथ बात करेंगे। जैसे एक डेटा तो अभी आपको दिखा दिए, हिंदी मीडियम वालों को सिलेक्शन क्यों नहीं हो रहा भाई, पीटी क्वालिफाई नहीं कर पा रहे, आगे की तो बात तो छोड़ो ही। अब देखिए 20 क्वेश्चन ही सही करना है, हमारे पास में कितने दिन है भाई, 100 दिन का अभी समय है, 100 दिन है। यानी कि इस हिसाब से हमारे पास में कि एक क्वेश्चन भी अगर हम सही करना चाहते हैं तो कितने दिन हमारे पास में है। अभी हम एक क्वेश्चन अगर सही करना चाहते हैं तो लगभग में कितने दिन का समय बचता है, यहाँ पर 5 दिन का समय बचता है। ओके, यानी कि अभी एक क्वेश्चन को सही करने के लिए हमारे पास में कितना है, 5 डेज का समय है भाई। यानी कि आप लोगों के पास में इतना समय नहीं है, मतलब कि 5 दिन में आप एक क्वेश्चन को सही करने लायक पढ़ लें, इतना तो आप लोग कर ही सकते हैं कि भाई जो हमारे पास में 100 दिन का समय है इसमें हम लोग कम से कम एक क्वेश्चन तो सही कर लें, इतना तो आप पढ़ सकते हैं एक हफ्ते में, तो क्यों नहीं आप क्वालिफाई कर सकते हैं, क्वालिफाई कर सकते हैं। यानी कि आपके पास में पर्याप्त समय है अभी, इस जो आप ये 20 क्वेश्चन जो कम आप सही कर रहे हैं इसको आप बढ़ा सकते हैं। लेकिन कैसे बढ़ा सकते हैं, ये बड़ा चैलेंज है भाई। ये जो 20 क्वेश्चन बढ़ाना ही बहुत बड़ा चैलेंज है। हम लोग इस चैलेंज को देखते हैं और हम लोग थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं कि किस तरह से ये किया जाएगा। देखिए आप लोगों को क्या करना है, व्हाट टू डू, तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। पहले तो आपको समझना पड़ेगा कि भैया तैयारी करें तो अपनी एनर्जी को सही जगह पर लगाएं। हिंदी मीडियम वाले यही सबसे बड़ी कमी करते हैं कि वो अपनी जो एनर्जी है वो सही जगह पर नहीं लगाते। तो देखिए <clears throat> अगर हम ट्रेंड एनालिसिस देखें तो देखिए ट्रेंड एनालिसिस 2012 से लेकर के 2023 तक का ये ईजिली आपको सभी वेबसाइटों पर मिल जाएगा, या फिर आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। मैं देखिए थोड़ा सा साइड से हट जाता हूँ, आप लोग प्यार से एक स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए, RG sir का मुखड़ा नहीं आएगा। देखिए अगर हम लोग यहाँ पर बात करें कि हिस्ट्री से, आप देखिए हिस्ट्री से लगभग में 20 क्वेश्चन के अप्रॉक्स में आते रहते हैं, मतलब ये कम ज़्यादा होता है भैया, ये कोई भी फिक्स नहीं होता है कि किस बार कितना पूछेगा। मैं थोड़ा सा इसको पतला कर लेता हूँ, कितना पूछेगा UPSC ने बताया ही नहीं है। ये तो क्या है, हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देख करके समझने का प्रयास करते हैं कि हाँ किस सब्जेक्ट से कितने पूछे गए। इसी वजह से ये ट्रेंड एनालिसिस देखेंगे तो क्वेश्चन आपको थोड़े आगे पीछे हर जगह मिलेंगे, तो उसको देख करके परेशान नहीं होना है। और UPSC है, अब देखिए इधर हम पॉलिटी की बात करें तो पॉलिटी में आप ऑन एन एवरेज देखिए लगभग 15 क्वेश्चन के करीब में पूछता है। वहीं हम लोग भूगोल की बात करें तो भूगोल में भी आप देखिए <clears throat> लगभग में 10 से 15 क्वेश्चन के करीब में पूछे जाते हैं, मतलब थोड़े कम ज़्यादा होते रहते हैं। वहीं इन्वायरमेंट की बात करें तो इन्वायरमेंट से देखिए वर्तमान समय में इन्वायरमेंट से क्वेश्चन पहले <clears throat> पूछता था, अब अगर हम पहले का पहले के अगर पेपर देखें, मतलब 2010 से पहले के, तो उसमें एनवायरनमेंट का वेटेज कम था, लेकिन अब एनवायरनमेंट से क्वेश्चन हल्के हल्के ज़्यादा पूछने लगा है। लगभग में कभी 15, कभी 17, कभी 20 भी क्वेश्चन पूछ लेता है, लेकिन हम 15 ऑन एन एवरेज लेकर के चल रहे हैं। अगर हम इकोनॉमिक्स की बात करें तो इकोनॉमिक्स से 18 क्वेश्चन के करीब में लगभग में पूछ लेता है, 18 क्वेश्चन के करीब में इधर भी पूछ लेता है। अगर हम विज्ञान की बात करें तो यहाँ से भी लगभग में 12 से 13 क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। करंट अफेयर है तो करंट अफेयर से आप देख सकते हैं कि कभी 6-7 क्वेश्चन भी पूछता है, कभी 10-12 भी क्वेश्चन पूछता है और कभी कभार बहुत ज़्यादा भी पूछ लेता है, लेकिन ये फिक्स नहीं होता है। जैसे आप देखेंगे किसी किसी साल बड़ा ही ड्रास्टिक चेंज देखने को मिलेगा, जैसे 2016 में, जैसे 2023 में झटका दिया था UPSC 2-4 साल में झटका देती रहती है, वो बताती रहती है कि हम सभी के क्या है, बाप हैं, तो बताना पड़ता है ना बाप को कि हम बाप हैं, वरना बच्चे क्या होते हैं, उड़ने लगते हैं। देखिए 2016 में भी उसने झटका दिया था। इधर देखिए लोग कहते पॉलिटी पॉलिटी पढ़े जाते हैं, पॉलिटी पॉलिटी पढ़े जाते हैं, पॉलिटी से इधर देखिए छः क्वेश्चन दिए। इधर देखिए ज्योग्राफी ज्योग्राफी पढ़े जाते हैं, तीन क्वेश्चन दिए। लोग क्या हो गए, लुढ़क गए। जो पहले की ऐसे धुंध में एकदम पढ़ाई कर रहे रहते हैं वो क्या हो गए, लुढ़क गए एकदम। 2016 उनका एकदम बेकार गया था। वहीं करंट अफेयर से देखिए भाई ताबड़तोड़ कतई क्वेश्चन पूछ लिए, 37 क्वेश्चन पूछ लिए ताबड़तोड़। यानी कि इसकी जो ट्रेंड है वो ऐसा नहीं है कि ये सब्जेक्ट से नहीं पूछते, जैसे मेडिवल हिस्ट्री से नहीं पूछता तो पूछेगा ही नहीं मेडिवल हिस्ट्री से, मतलब पूछ सकता है। लेकिन हमको क्या करना है, अब हिंदी मीडियम वाला क्या करता है, हिंदी मीडियम वाला यहाँ पर ही गड़बड़ बहुत बड़ा कर देता है। गड़बड़ क्या करता है, देखिए हिंदी मीडियम वाला वो पॉलिटी खूब पढ़ेगा और यहाँ पर वो पढ़ेगा, खूब पढ़ेगा, यहाँ पर भूगोल खूब रटता रहेगा, खूब रटता रहेगा, हिस्ट्री भी खूब रटता रहेगा, बिपिन चंद्रा को खूब रटता रहेगा। अब ये तीनों को वो पढ़ता है। अब इन तीनों से आप क्या कर लेंगे, <clears throat> यहाँ से अगर आप देखेंगे ऑन एन एवरेज हैं वो चालीस, 40 क्वेश्चन के करीब में ऑन एन एवरेज बैठते हैं, जाकर के आप लोग देखिएगा। अब ये 40 क्वेश्चन में आपका सिलेक्शन तो नहीं होना है, और वो नीचे पर फोकस कम करता है, और नीचे इन सब्जेक्टों पे फोकस कम करने की वजह से हिंदी मीडियम क्या हो जाता है, गोल गोल खेल जाता है। इसी वजह से उसका जीएस फर्स्ट पेपर ही क्वालिफाई नहीं हो पाता है। सी सेट के तो छोड़ो ही, तो सी सेट जो रोना रोते रहते हैं, अरे पहले जीएस भी तो क्वालिफाई करो, तो वरना सी सेट क्वालिफाई कर लोगे फिर जी जीएस में अगर आपकी मेरिट लिस्ट में ही नहीं आएगा तो क्या हो जाएगा। तो भाई देखिए दूसरे के ऊपर ब्लेम डालना बड़ा ही आसान होता है। हम आयोग के ऊपर ब्लेम डाल देते हैं, कभी इंग्लिश मीडियम वालों के ऊपर ब्लेम डाल देते हैं, अरे अपने अंदर भी थोड़ा सा झाँक करके देख लो। तो आपको क्या करना है, देखिए हिंदी मीडियम वाले आप दिल पर हाथ रख करके बोलिएगा, आप साइंस पर कितना समय देते हैं, साइंस पर आप कितना समय देते हैं, साइंस पर समय नहीं देते। <coughs> इकोनॉमिक्स है उस पर कितना समय देते हैं, इकोनॉमिक्स पर लोग ज़्यादा समय देते ही नहीं है, लिख करके ले लीजिएगा। इन्वायरमेंट पर भी कुछ सेक्शन है इन्वायरमेंट के जो जैसे जैव विविधता वही रटे जाते हैं, रटे जाते हैं, जैव विविधता ही पढ़े जा रहे हैं हमेशा से, और कुछ नए टॉपिक्स ही हैं जो करंट में चल रहे हैं उनको पढ़ते ही नहीं। और दूसरा करंट उनको ले दो भाई, पूरे छः छः महीने करंट में ही बर्बाद कर देते हैं। और करंट में दो चार क्वेश्चन, छः क्वेश्चन, कभी सात क्वेश्चन, कभी आठ क्वेश्चन, कभी दस क्वेश्चन पूछ लेता है। और दस अगर पूछ लिया, कभी बारह भी पूछ लिया, तो आप कितना भी पढ़ लीजिए, पूरे साल करंट ही करंट पढ़ते रहिए, तब भी बारह के बारे आप नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर समय की बर्बादी है अगर बहुत ज़्यादा समय दे रहे हैं। लेकिन करंट का इंग्लिश मीडियम वाले कैसे यूज करते हैं, वो करंट को कम पढ़ते हैं, लेकिन इसी करंट से क्या कर लेते हैं, अपने इन टॉपिक्स को कवर कर लेते हैं। देखते हैं कि अच्छा ये टॉपिक से अभी कोयला है, न्यूज़ में चल रहा है, कोयले से वो अपना देख लेते हैं ज्योग्राफी में कि अब भाई कहाँ कहाँ पर कोयले की खदानें हैं। वो लोग कोयले को देख लेते हैं कि साइंस से रिलेट करके, अच्छा कोयला क्या है, तो वो देख लेते हैं साइंस में कोयले की डेफिनेशन क्या है, कोयले के अंदर कौन कौन से एलिमेंट पाए जाते हैं, कार्बन पाया जाता है, इसमें किस प्रकार के बॉन्ड होते हैं, वो देख लेता है। वो क्या कर रहा है, वो कनेक्ट कर रहा है भाई, क्या क्या वो देख रहा है अंतरराष्ट्रीय रिलेशन, इंटरनेशनल रिलेशन में देख रहा है कि अच्छा कोयले को लेकर के कौन कौन से एग्रीमेंट किए गए हैं, समझौते किए गए हैं, हम किस किस देश से व्यापार कर रहे हैं, अंतरराष्ट्रीय व्यापार को उसी से कनेक्ट करके देख लेता है कि हम किस देश से कोयले का आयात करते हैं, किसको निर्यात करते हैं, कौन कौन से ऐसे समझौते हुए हैं जिसमें बाध्यकारी है कि कोयला है भाई उसका हमें उपयोग कम करना है। वो इंडस्ट्री है, इकोनॉमिक्स को भी उसी से कनेक्ट कर देता है, देखता है कि कोयले का उपयोग विद्युत क्षेत्र में कितना हो रहा है, कोयले का उपयोग अन्य क्षेत्रों में कितना हो रहा है, वो देख लेता है। यही कि हिंदी मीडियम वाला नहीं कर पाता है, वो कहता है गुरुजी जितना करा दें उतना लिख लें, उतने ही से हो जाएगा। तो ये नहीं करना है। सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको देखना है कि वेटेज कितना है और एवरेज वेटेज निकालिए और उतना ही समय दीजिए। अगर आपके पास में अगर सात दिन है तो सातों दिन आप दो सब्जेक्ट नहीं बल्कि सातों दिन आप एक एक सब्जेक्ट को दीजिएगा, एक एक दिन सभी को दीजिएगा, सिलेक्शन जरूर होगा। तो देखिए इस तरह से आप ऑन एन एवरेज वेटेज है, आप इसको देख सकते हैं। <coughs> केवल स्टार्टिंग के इन्हीं पर फोकस नहीं करना है कि भाई ये 40 क्वेश्चन आप प्रिपेयर करके चले गए और 40 में से आप फिर जब सॉल्व करेंगे जा करके तो वो एवरेज निकल के आएगा कि 28 से 28 क्वेश्चन, फिर वो कॉपी चेक करते हैं तब पता चलता है यार पढ़े तो बहुत थे पूरे साल, लेकिन यार माइनस में नंबर होकर के ये तो 20 25 ही क्वेश्चन, 22 क्वेश्चन, 23 क्वेश्चन, 26 क्वेश्चन ही सही हो रहे हैं, सिलेक्शन नहीं हो रहा। फिर कहते हैं अरे पेपर ही बेकार था भाई, सी सेट ही, फिर छुपाने के लिए कहते हैं अरे सी सेट क्वालिफाई नहीं हुआ इस वजह से, वरना सी सेट क्वालिफाई हो जाता है, जी एस में तो हम ताबड़तोड़ करके आए थे, अरे क्या ताबड़तोड़ करके आए थे। चलिए हम लोग देखते हैं इधर जीएस फर्स्ट पेपर की बात कर लेते हैं। आप लोग देखिए दो मिनट में सारी चीज़ें नहीं समझाई जा सकती, इसी वजह से हम बहुत अच्छे से सारी चीज़ें कवर कराते हैं। करंट अफेयर क्लास देखिएगा जा करके, क्लास लंबी होती है लेकिन प्री मेंस इंटरव्यू सब उसी में हम अच्छे से कवर करा देते हैं और सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ ही पढ़ाते हैं, रामायण नहीं पढ़ाते हैं उसके अंदर। देखिए अगर हम बात करें कि यहाँ पर देखिए जीएस फर्स्ट पेपर की बात करें, अगर आप लोग पेपर जब देने जाएंगे, एग्जाम हॉल में बैठे होंगे, तो एग्जाम हॉल में जब आप बैठे होंगे, जब आप एग्जाम दे रहे होंगे, तो इस एग्जाम को देते समय आपको कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी, बहुत ज़रूरी है। देखिए जब आप पेपर देंगे तो पेपर देते समय जैसे उसमें 100 क्वेश्चन होते हैं, 100 में से 30 क्वेश्चन के करीब में, लगभग में 30 मतलब 25 से 35 क्वेश्चन के बीच में आसपास होता है, एवरेज हर चीज़ का लिया जाता है। देखिए 30 क्वेश्चन के करीब में ऐसे होते हैं जो नॉर्मल होते हैं। क्वेश्चन क्या होते हैं, 30 क्वेश्चन नॉर्मल होते हैं, इन्हें आप आसानी से कर लेंगे। 40 क्वेश्चन होते हैं वो मीडियम टू हार्ड लेवल के होते हैं, 40 क्वेश्चन, और 20 क्वेश्चन होते हैं वो हार्ड, मतलब वो थोड़े से स्ट्रांग होते हैं जो हिलते नहीं हैं। और 10 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिन्हें सिर्फ आयोग ही जानता है या फिर भगवान ही जानता है, भगवान के अलावा कोई नहीं जानता है इसका आंसर क्या होगा। 10 क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं। अब देखिए जो हिंदी मीडियम वाला वो 10 क्वेश्चन लेकर के बैठे जाएगा, देखो UPSC ऐसा क्वेश्चन पूछता है ना, इसी वजह से हमारा सिलेक्शन नहीं होता है। भाई इन 10 क्वेश्चन से तुमको लेना देना क्या है, जो बचे हुए क्वेश्चन है इनसे आपको लेना देना है, क्योंकि आपको कितने करने हैं, लगभग में 50 क्वेश्चन के करीब में सही करने हैं, 50 क्वेश्चन के करीब में सही करने। अरे बचे हुए आपके पास में अभी 90 क्वेश्चन है, अरे 90 नहीं और हटा दो, तुम्हारे पास 80 क्वेश्चन है, 80 क्वेश्चन को लगाओ बैठ करके चैन से 80 क्वेश्चन को लगाओ। अब देखिए जब आप पेपर देंगे तो अब ये पेपर इस तरह से बढ़ जाता है, लेकिन इस पेपर को देते समय आपको कुछ चीज़ें ध्यान रखनी है, आपको तैयारी कहाँ पर करनी है और तैयारी कहाँ पर नहीं करनी है। देखिए UPSC तैयारी करते समय क्या करना है उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको क्या नहीं करना है, क्योंकि जो नहीं करना है वही आप कर रहे हैं तो आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता। तो देखिए जैसे जो 30 क्वेश्चन है ये नॉर्मल होते हैं और इनको आपको बहुत अच्छे से सॉल्व करना है, इसमें आपकी 100% एक्यूरेसी होनी चाहिए लगभग में, मतलब 100% एक्यूरेसी होनी चाहिए। फिर भी 2-4 क्वेश्चन तो गलत होंगे ही होंगे, ईजी होंगे, बहुत आसानी से होंगे। अगर आप एनसीईआरटी पढ़ें, आपका एक बेसिक कॉन्सेप्ट है, आप बड़े आसानी से 30 क्वेश्चन कर ले जाएंगे, 30 क्वेश्चन आप कर ले जाएंगे। मानते हैं इस 30 क्वेश्चन में से आपके 25 क्वेश्चन क्या हो गए, राइट हो गए, क्या हो गए, सही हो गए। मतलब इसमें से जैसे आपने 29 अटेम्प्ट किए 30 में से, लेकिन 30 में से 29 अटेम्प्ट किए जिसमें से 4 आपके गलत चले गए, मतलब क्या हो गए, हम्म, 29 अटेम्प्ट किए तो मानते हैं आपके 3 रॉन्ग हो गए, मैं डब्लू लिख देता हूँ छोटा सा, 3 रॉन्ग हो गए, और तो एक तो माइनस हो जाएगा ना, जैसे 26 आपके सही हैं और 3 गलत हैं, 26 सही है 3 गलत हैं, तो एक माइनस में भी कट जाता है ना, तो आपके टोटल मिलाकर कितने हो गए, 25 कट पिट के आपके क्या हो गए, सही हो गए, 25 क्वेश्चन इधर सही हो गए। लेकिन 25 क्वेश्चन में तो अभी भी सिलेक्शन नहीं होना है ना। अब देखिए 40 क्वेश्चन है, ये मीडियम टू हाई लेवल के होते हैं, मीडियम टू हाई, इनके लिए आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट अच्छा होना चाहिए। अगर कॉन्सेप्ट अच्छा है तभी आप कर पाएंगे, यानी कि इसके लिए इसको आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे तभी आपका कवर हो जाएगा। यहाँ पर एनसीईआरटी के साथ में आपको करंट से लिंक करना पड़ेगा, आपको सिलेबस एक सब्जेक्ट को दूसरे सब्जेक्ट से, एक टॉपिक को दूसरे टॉपिक से जब लिंक करेंगे तो इस तरह से मिक्स क्वेश्चन होते हैं जो थोड़े से हार्ड होते हैं, मतलब मीडियम लेवल के होते हैं, मीडियम टू हार्ड लेवल के देखने को मिलेंगे। इनको जब आप सॉल्व करेंगे तो इनमें एक्यूरेसी थोड़ी सी कम रहती है, मतलब लेकिन ऐसा नहीं है कि आपसे ये सॉल्व नहीं होंगे, आपने पढ़े नहीं होंगे, ये टॉपिक आपने पढ़े भी होंगे और अच्छे से आपके सॉल्व भी हो रहे होंगे। तो <clears throat> 40 में से मानते हैं आपने कित, कितने इधर सही कर दिए, 40 में से आपने यहाँ पर 25 हैं, मतलब 35 आपने अटेम्प्ट किए, 5 तो यहाँ पर स्किप हो ही जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर स्किप इसलिए हो जाएंगे क्योंकि ये मीडियम टू हार्ड लेवल के हैं, तो इस वजह से 5 होंगे जो आपको नहीं आ रहे होंगे, तो आपको उनको क्या कर देना है, छोड़ देना है। 5 को क्या कर दिया आपने यहाँ पर छोड़ दिया और इधर एक आपने छोड़ दिया था। अब देखिए 35 क्वेश्चन है, 35 क्वेश्चन तो 35 क्वेश्चन तो भाई ठीक हो नहीं जाएंगे ना। जैसे इधर भी आपके लगभग 3 क्वेश्चन गलत लिख रहे, बल्कि बहुत नॉर्मल लेवल के थे, तो इधर तो मीडियम टू हाई लेवल है, तो इधर भी क्वेश्चन गलत होने की संभावना रहेगी। मानते हैं इधर 10 क्वेश्चन क्या हो गए आपके, रॉन्ग हो गए, और शेष कितने, 25 कितने हो गए आपके, राइट हो गए, 25 कितने राइट हो गए, तो ऑन एन एवरेज कितना निकल के आएगा, लगभग में आपका 22 क्वेश्चन, इधर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 22 क्वेश्चन कट पिट के आपका क्या हो गया, इधर सही हो गया। तो इधर और इधर मिलाकर कितने हो गए, इधर देखिए 25 कट पिट के और 22 कितने हो गए, 47 क्वेश्चन। अब मैं यहाँ से दूसरा कलर से लिख देता हूँ, यानी कि आपने क्या कर दिया, इन दोनों से मिलाकर के 47 क्वेश्चन काट पीट के अपने सही कर लिए, 47 क्वेश्चन। लेकिन ये भी बॉर्डर लाइन पर होता है, मानते हैं इधर आपके क्वेश्चन 10 की जगह और एक दो गलत चले जाएं तो आप क्या हो जाएंगे भाई, बॉर्डर लाइन पर है, आप क्या हो जाएंगे, कॉम्पिटिशन से बाहर हो जाएंगे। कॉम्पिटिशन से क्या हो जाएंगे, बाहर हो जाएंगे। तो <clears throat> कंपटीशन से बाहर नहीं होने के लिए हमको थोड़ा सा टच करना पड़ता है। ये जो हार्ड, इधर मैं आ जाता हूँ, जो हार्ड से लेकर के वेरी हार्ड होते हैं जो, वो वाले क्वेश्चनों को हमको थोड़ा सा टच करना पड़ता है। यानी कि जो ये 30 क्वेश्चन हैं, इस 30 क्वेश्चन में से 30 क्वेश्चन आप नहीं कर पाएंगे, इनमें से आपको छांटना है, यही छांटना बहुत ज़रूरी है। इस 30 क्वेश्चन में से आपको वो 10 क्वेश्चन कम से कम छांटना है, 10 क्वेश्चन छांटना है। जब इन 10 क्वेश्चन को जब आप लगाएंगे तो इसमें से 50% ही एक्यूरेसी होती है। इधर क्या होगा, 50% ही आपके सही होने के चांसेस रहते हैं। भले ही आपने 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए तो ये मान के चलिएगा 10 में से 5 सही होंगे, 5 गलत होंगे। यहाँ पर 5 सही होंगे और 5 गलत होंगे, तो यानी कि कितने 3 क्वेश्चन आपको इधर से भी सही मिल गए, क्योंकि देखिए 5 सही हैं और लगभग 5 गलत है, तो लगभग में 3 क्वेश्चन आपको इधर से भी मिल गए। अब टोटल कितना हो जाएगा, यहाँ पर आपके 3 क्वेश्चन इधर ऐड कर लीजिए तो टोटल कितना हो जाएगा, 50 क्वेश्चन आपका हो जाएगा। कट पिट के सही बता रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हम माइनस करते चल रहे हैं, इस वजह से 50 क्वेश्चन आपके सही हो जाएंगे कट पिट करके, और इसी में क्या हो जाएगा, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। यानी कि इस पूरी प्रक्रिया में आप ध्यान से सुनिएगा, इस पूरी प्रक्रिया में आपको कितने क्वेश्चन, एक बहुत बड़ी गलती कर देते हैं हिंदी मीडियम वाले, वो पीटी के पेपर में 60 क्वेश्चन, बासठ क्वेश्चन, पैंसठ क्वेश्चन तक ही अटेम्प्ट करके आते हैं या फिर 55 ही क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आते हैं, उनको लगता है उतने में ही हो जाएगा। एक बहुत बड़ी गलती ये कर देते हैं क्योंकि एक्यूरेसी भाई कम रहनी है, थोड़ी सी कम रहनी है, क्योंकि हम उतनी चीज़ें नहीं पढ़ पाते हैं। तो देखिए आपको कम से कम देखिए 70 से प्लस क्वेश्चनों को अटेम्प्ट करना है और आपको कभी भी ऐसा नहीं है कि 80 से ज़्यादा क्वेश्चन यानी कि 100 के 100 क्वेश्चन आप मार आए, ऐसा भी नहीं करना है। यानी कि आपको कम से कम 20-25 क्वेश्चन जो ऐसे हैं जो आपको लग रहा है कि भाई ये मेरे सही हो ही नहीं सकते, चाहे भगवान नीचे उतर आए फिर भी वो मेरे सही नहीं हो सकते, तो आपको उनको टच नहीं करना है। और टच नहीं करेंगे ना, अगर आप सोचिए तीस क्वेश्चन आप तुर्रम खा बनने की कोशिश करेंगे, सोचेंगे तीस तीस क्वेश्चन है हमसे नहीं होगा, देखो मारते हैं तो तीस में से तुक्का मारेंगे और आपके लगभग में गलत ज़्यादा चले जाएंगे। जैसे जैसे इन क्वेश्चनों के इधर आप ज़्यादा बढ़ेंगे आपकी एक्यूरेसी बहुत कम होती चली जाएगी, समय भी कम मिलेगा और समय कम होने की वजह से और एक्यूरेसी कम होगी, जिस वजह से आप सिलेक्शन से दूर हो जाएंगे, कंपटीशन से दूर हो जाएंगे। यानी कि आप इस प्रक्रिया को भी अपनाएंगे तो इस प्रक्रिया को अपना करके आप कितने क्वेश्चनों को अटेम्प्ट कर रहे हैं, लगभग में चौहत्तर से पचहत्तर क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर रहे हैं, चौहत्तर से पचहत्तर क्वेश्चन है वो आप अटेम्प्ट कर रहे हैं और इतने क्वेश्चन हैं वो माने जाते हैं कि लगभग में पचहत्तर क्वेश्चन के करीब में हमें अटेम्प्ट करने भी चाहिए। अब पचहत्तर क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए हैं तो इसमें से लगभग में मतलब पंद्रह से बीस क्वेश्चन है वो गलत भी जाते हैं, तो कट पिट के लगभग में कितने आ जाते हैं, पचास क्वेश्चन के करीब में आ जाता है। और आप बॉर्डर लाइन पर भी नहीं रहते हैं क्योंकि कट पिट के अगर एक एक दो और गलत चले जाते हैं तो भी हमें समस्या नहीं आती है। और कुछ लोग क्या करते हैं, सत्तर क्वेश्चन ही अटैम्प्ट करते हैं या फिर सत्तर से कम पैंसठ क्वेश्चन अटैम्प्ट करते हैं और फिर उनके गलत जाते हैं तो वो क्या चले जाते हैं, एकदम बाहर हो जाते हैं। और कुछ लोग ऐसा करते हैं वो नब्बे पचानवे मार करके आते हैं, उनमें भी समस्या, क्योंकि जो जब आप ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे तो एक तो समय कम मिलता है, समय कम मिलता है तो आप जल्दी जल्दी सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो हड़बड़ी में क्वेश्चन गलत ज़्यादा होंगे, समय कम मिलेगा हड़बड़ी में क्वेश्चन ज़्यादा होंगे, गलत होंगे, और बहुत कम अटेम्प्ट करेंगे तो एक्यूरेसी भाई थोड़ी सी तो गलत होते ही होते हैं, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी किसी की भी नहीं हो सकती, बल्कि ऐसे क्वेश्चनों में जो UPSC का एग्जाम होता है। तो इसी वजह से इसमें संतुलन बनाए रखना होगा। इस मेथड को अपनाइएगा, आपका जरूर निकलेगा। अब देखिए हम बात करते हैं, इस बार देखिए पेपर तो पैटर्न चेंज हुआ है, आप देखिएगा इस वजह से इस बार क्या है, <clears throat> एक मिनट मैं देख लेता हूँ, थोड़ा सा हमारा कैमरा हिल गया है, यहाँ पर सब कुछ ठीक चल रहा है, हाँ चलिए ठीक चल रहा है, क्योंकि अभी कैमरा हिल गया था, मतलब तार हिल गया था इसका। अगर देखिए हम यहाँ पर बात करें, इस बार जो क्वेश्चन है वो थोड़े से चेंज हुए हैं। <clears throat> अब क्वेश्चन कैसे हैं, इस तरह से पूछने लगा है कि एक कथन सही है, दो कथन सही है, तीनों सही है या चारों सही है, इस तरह से। अब इसमें समस्या क्या है, इसमें से आपको अगर एक ऑप्शन भी नहीं आता, मानते हैं आपको ये तीन ऑप्शन आते हैं और इसमें से अगर आपको एक भी नहीं आता फिर भी आप इसमें लगा नहीं सकते हैं। पहले क्या होता था, एलिमिनेशन मेथड आता था, उसमें से हमको पता चल जाता था हाँ तीसरा नहीं। जैसे कि ये क्या है, इसमें पूछा है पूंजी बाजार में उपरोक्त में से कितने शामिल है, तो पूंजी बाजार जो कैपिटल मार्केट है उसकी बात कर रहे हैं, तो कैपिटल मार्केट जिसमें तीन सौ पैंसठ दिन, दिनों से ज़्यादा का ऋण लिया दिया जाता है तो वो किसके अंतर्गत आता है, पूंजी मार्केट के अंतर्गत आता है। तो देखिए सरकारी बॉन्ड, तो बॉन्ड जहाँ पर होगा तो वो तीन सौ पैंसठ दिनों से प्लस का रहता है, तो वो पूंजी बाजार में आता है, आता है। तो आपको पता चल गया हाँ पहला सही है, तो उसमें ऑप्शन हम देख लेते थे, हाँ जिसमें पहला है वो जरूर सही होगा। और अगला क्या है यहाँ पर कॉल मनी मार्केट। देखिए कॉल मनी मार्केट यहाँ पर दीर्घ अवधि, दीर्घ अवधि मतलब अल्प अवधि की बात कर रहे हैं, और आप वैसे भी जानते होंगे कॉल मनी मार्केट है एक बहुत कम समय के लिए होता है। तो देखिए पूंजी बाजार, पूंजी बाजार में क्या होता है, ज़्यादा समय का ऋण लिया दिया जाता है। तो दूसरा ऑप्शन अब हम जिसमें देख लेते थे पहले कि हाँ इसमें दूसरा ऑप्शन दिया रखा है और इसमें दूसरा ऑप्शन दिया रखा है, यानी कि ये दोनों गलत हो गए, यानी कि या तो पहला सही हो गया या चौथा सही हो गया। इस तरह से हम लोग पहले कर लेते थे। अब इसमें क्या समस्या है कि आपको पता चल गया, जैसे ये पता चल गया, और ट्रेजरी बिल, बिल जहाँ पर बात आ रही है वो भी किसका हो गया, <clears throat> वो भी मनी मार्केट का हो गया, यानी एक भी गलत। अब आपको अगर इसमें भी कंफ्यूजन है, चौथे में कंफ्यूजन है, तो भी आप इसमें एलिमिनेट नहीं कर पाएंगे, ये समस्या है। अब यहाँ से एक चीज़ आपको समझ में आई होगी कि आपको अब UPSC चाहता है आप कम पढ़ें, लेकिन आप जितना भी पढ़ें उतना आप अच्छे से तैयार करें, उनको उसको फुल अंडरस्टैंड करें, अच्छे तरह से समझें। ऐसे नहीं है कि थोड़ी सी चीज़ें पढ़े और भाग गए, यानी कि जो बीच में छोड़ करके भागने वाले होते हैं वो UPSC को पसंद नहीं आ रही। इस वजह से UPSC क्या चाह रहा है कि भाई हम ऐसे क्वेश्चन चाह रहे हैं। UPSC क्या चाह रहा है, चाह रहा है कि भाई अगर आपने अगर पूंजी बाजार पढ़ा है तो इसको अच्छे से पढ़ो, आपने पूंजी बाजार पढ़ा है, कैपिटल मार्केट मनी मार्केट पढ़ा है तो उसको अच्छे से पढ़ो। ऐसा नहीं थोड़ा सा पूंजी बाजार पढ़ लिया, थोड़ा सा मुद्रा बाजार पढ़ लिया, थोड़ा सा बैंकिंग पढ़ लिया, थोड़ा सा इन्फ्लेशन पढ़ लिया और भाग करके निकल गए, तो आप क्वेश्चन नहीं सही कर सकते इसमें हंड्रेड परसेंट। अब क्या है, पहले आप 200 टॉपिक पढ़ते थे, 200 टॉपिक पढ़ते थे, अब 200 टॉपिक आपको नहीं पढ़ना है, आपको क्या करना है, 100 टॉपिक ही पढ़ना है या और 100 टॉपिक को पढ़ना है, लेकिन उनको अच्छे से प्रिपेयर करना है। 100 टॉपिक ही पढ़िए लेकिन उनको अच्छे से प्रिपेयर करिए, अगर उससे क्वेश्चन आए तो आपका गलत ना हो, तभी इस तरह के क्वेश्चन सही कर पाएंगे। अब देखिए आपको इसके लिए क्या करना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना होगा। अब प्रैक्टिस कहाँ से करें, कुछ लोगों के दिमाग में आता है यार अब तो इस तरह के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी नहीं है, ट्रेंड चेंज हो गया, अब क्या करें भाई, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर बेकार हो गया। अरे भाई कुछ नहीं बेकार हुआ, ये हवा मार, मार्केट कोचिंग वाले जो हवा बना देते हैं ना पैसा कमाने के लिए, आप लोगों को बड़ा समस्या उत्पन्न कर देता है। बेचारे नए नए तैयारी करने वाले भटकते रहते हैं। कोई बात नहीं, हम आपको बताएंगे, परेशान मत होइएगा। देखिए ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है, 2005 का है, अभी का नहीं, 2005 का है। हम इसको लेते हैं, इसको देखते हैं ये क्या हो गया, सही नहीं चल रहा है। देखिए 2005 का हम लेते हैं, 2005 के में बात कर लेते हैं। देखिए जैसे इसमें बोल रहा है कि कोई भी, जैसे ये क्वेश्चन है, जैसे कि हमें पता चला कि ये पहला ऑप्शन सही है, दूसरा ऑप्शन सही है, फॉर एग्जांपल के लिए हम पढ़ते नहीं है, डायरेक्ट हम लोग समझा देते हैं कि प्रीवियस ईयर का पेपर आज भी बेकार नहीं हुआ है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन <coughs> क्वेश्चन पेपर आज भी उतने ही प्रासंगिक हैं। देखिए जैसे आपने पढ़ा, आपको पता पहला ऑप्शन सही, दूसरा ऑप्शन सही, यानी कि इसके कितने ऑप्शन सही हैं, जैसे इसमें सी ऑप्शन सही, तो आपको पता चल गया एक और दो दोनों सही। यानी कि आपको अब क्या करना है, एलिमिनेट नहीं करके देखना है, आपको क्या पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना है। पहले आप क्या कर लेते थे, एलिमिनेट कर लेते थे, एलिमिनेट नहीं करना है, आपको देखना है पहला और दूसरा सही, यानी कि इसमें क्या है, दो दोनों कथन सही, दोनों कथन सही, आपने ये सोच लिया मन में, यानी कि आपको ऐसे नहीं तुक्का नहीं लगाना कि हाँ पहला सही है और क्या है दूसरा गलत है, दूसरा गलत है तो ये भी गलत, ये भी गलत, ये ये वाला क्या हो जाएगा सही हो जाएगा, या फिर ये वाला क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। ये दिमाग नहीं लगाना, मतलब आगे का अब दिमाग नहीं लगाना है, बस इतना ही दिमाग सीमित रखना है कि हाँ पहले हमको क्या करना है, ये दोनों ऑप्शन क्या कर लेना है, सॉल्व कर लेना है, फिर हमको नीचे देख लेना है, फिर हमको नीचे देख लेना। पहले क्या हम करते थे, पहले एक ऑप्शन पढ़ लेते थे, उसको देख लेते थे, फिर ऑप्शन देख लेते थे, फिर ये पढ़ लेते थे, फिर ऑप्शन देख लेते थे, फिर तीसरा पढ़ लेते थे, फिर ऑप्शन देख लेते थे, फिर चौथा पढ़ लेते थे, फिर ऑप्शन देख लेते थे। तब क्या है, तब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप लोगों के लिए बेकार है। अगर आप क्या करते हैं, अब पहले ये ऑप्शन देख लेते हैं, फिर आप लोग उसके बाद में कथनों के बाद में फिर आप नीचे के ऑप्शन देखते हैं कि कौन सा इसका सही होगा, तो आज भी ये उतने ही प्रासंगिक है, कोई अंतर नहीं है। देखिए <clears throat> अगर मैं एक क्वेश्चन में क्या कर दूं, मैं इसको मिटाऊं कैसे, हाँ मिट तो रहा है। देखिए अगर मैं देखिए यहाँ पर क्या लिख दूं, एक कथन सही, देखिए क्वेश्चन वैसा ही बन जाएगा, सेम बन जाएगा। देखिए मैं यहाँ पर लिख दूं एक कथन सही, एक कथन सही, यहाँ पर लिख दूं दो कथन सही, यहाँ पर मैं लिख दूं, यहाँ पर लिख दूं तीन कथन सही, यहाँ पर मैं लिख दूं चार कथन सही, या फिर कोई नहीं लिख दूं, यहाँ पर कोई नहीं। अब इसमें क्या है, दो कथन सही है तो इसका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, फटाक से ये वाला आंसर सही हो जाएगा, क्वेश्चन वही रहा, बस क्या है इस तरह से वो पैटर्न बन गया। दूसरा दो लोगों के अंदर एक बहुत बड़ा डाउट रहता है कि हम ये जब हमने टेस्ट सीरीज स्टार्ट की थी ना, तो भी ये बहुत बड़ा डाउट था, बहुत लोग परेशान हो रहे थे, खासकर नए तैयारी करने वाले होते हैं वो बेचारे बड़े परेशान होते हैं। अब देखिए हम आपको समझाते हैं, कुछ लोग होते हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में सिर्फ आईएएस के लगाते हैं तो क्वेश्चन बहुत कम रह जाते हैं। आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन पेपर हैं पी बाई क्यू हैं, वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा लगाने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लगाने हैं। अब ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ से लेकर के आए, ज़्यादा से ज़्यादा लगाने के लिए आपको जैसे UPSC विभिन्न प्रकार के एग्जाम कराती है, यूपीपीसीएस विभिन्न प्रकार के एग्जाम कराती है, विभिन्न राज्यों के विभिन्न राज्यों के PCS होते हैं उनको देखिएगा। इसके अलावा जो छोटे लेवल के थोड़े से एग्जाम होते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा छोटे नहीं, लेखपाल के अब नहीं देखने लगने हैं, थोड़े से जैसे कि आर ओ आर ओ लेवल के जो एग्जाम होते हैं वो आपको देखने, यूजीसी नेट लेवल के आपको कुछ एग्जाम के देख लेने, पी वाई क्यू उठा लेने, वो सारे आपको लगाने हैं। अब कुछ लोग कहेंगे यार हम आर ओ आर ओ का क्यों लगाएं, देखिए ये क्या होता है, मेंटेलिटी है सिर्फ। आप जब छोटे छोटे क्वेश्चनों को जब सॉल्व करते हैं तब आपका एक बड़ा अप्रोच क्लियर होता है। और ये जो क्वेश्चन लगाए जाते हैं इसलिए नहीं लगाए जाते, यही एग्जाम में पूछेगा। क्वेश्चन एमसीक्यूज हमेशा इसलिए प्रैक्टिस किया जाता है ताकि आपने जो पढ़ा है उसका रिवीजन हो सके और वो किस तरह से पूछे जाते हैं, जो आपने पढ़ा है उससे किस प्रकार से क्वेश्चन निकल रहे हैं और आयोग किस तरह से पढ़ पूछ रहा है। तो आयोग किस तरह से क्वेश्चन पूछता है आपके सिलेबस से, आपके बुक से, आपके टॉपिक से किस प्रकार से क्वेश्चन पूछता है, कैसे पता चलेगा? पीवाईक्यू से ही पता चल सकता है। कोच कोचिंगों के कोचिंगों के क्वेश्चन, कोचिंगों की टेस्ट सीरीज से नहीं पता चल सकता। पीवाईक्यू उठाइए, <clears throat> किसी भी किसी भी एग्जाम का पीवाईक्यू है वो आप उठाइए, <clears throat> उसको देखिए। जैसे देखिए ये वनडे एग्जाम का है, देखिए कैसे, देखिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, बस वो ऐसे नहीं हो नंबर वाले फैक्ट वाले नहीं हो बस। देखिए जैसे वह देश जो विश्व में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक है, विश्व का सबसे बड़ा उत्पाद, विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक है रेशम का। तो देखिए ये क्या है, वन लाइनर है, लेकिन आपने यहाँ पर देखा अच्छा कौन सा है यार, इसमें भारत है, चीन है, ब्राजील है, जापान है। आपको पता चला अच्छा चीन सबसे बड़ा है, क्या है, चीन सबसे बड़ा है। अब देखिए ऊपर वाला क्वेश्चन ये तो आईएएस में पूछा गया है। अब देखिए विश्व में भारत एकमात्र देश है जो रेशम के ज्ञात सभी पांच व्यापारिक प्रकार का उत्पादन करता है, तो एकदम जैसे सही है। और देखिए नीचे वाला आप लोग पढ़िएगा, जैसे यहाँ पर चीनी दिया रखा है, अगर इसकी जगह पर चीनी की जगह रेशम होता, देखिए भारत विश्व में यहाँ पर चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक है, तो ये भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अब यहाँ पर दिया रखा होता भारत विश्व में कपास का मतलब रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक है, अब देखिए यहाँ पर रेशम दे देता फिर क्या हो जाता, ये ऑप्शन गलत हो जाता। अब देखिए क्या होता है, ये क्या बन गया, एक स्टेटमेंट बन गया, यानी कि इसी तरह से छोटे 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 स्टेटमेंट को मिला करके UPSC एक बड़ा क्वेश्चन बना देती है और आपको लगता है यार ये, ये तो वनडे एग्जाम में कभी पूछा ही नहीं किया होगा। आयोग है वो इसी तरह से पूछता है, यानी कि आपने कुछ यहाँ से प्रिपेयर किया, आपको ये पता था अच्छा भारत तो रेशम का पहले नंबर पे नहीं है, क्योंकि हम पढ़े थे रेशम में पहले नंबर पे कौन है, चीन है, तो भारत तो नहीं है। और यही स्टेटमेंट अगर UPSC पूछ ले तो हमको पता है हाँ स्टेटमेंट क्या हो जाए, गलत है। इसी वजह से ये छोटे छोटे क्वेश्चन भी उतने ही प्रासंगिक होते हैं जितने बड़े क्वेश्चन प्रासंगिक होते हैं आपके एग्जाम में। तो ये ये अपने दिमाग से निकाल दीजिएगा कि पीवाईक्यू में वन लाइनर टाइप के क्वेश्चन होते हैं, उनको हमको सॉल्व नहीं करना है। हाँ अगर इसमें फैक्चुअल टाइप के हो, जैसे गंगा की लंबाई कितनी है, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है, मतलब इस तरह के फैक्चुअल जो होते हैं कि अकबर के घोड़े का क्या नाम था, मतलब इस तरह के फैक्चुअल क्वेश्चन होते हैं, तो ये आपको नहीं पढ़ने हैं, ये आपको नहीं पढ़ने, वो आपके प्रासंगिक नहीं है आपके एग्जाम के लिए। लेकिन जो कॉन्सेप्चुअल होते हैं, जैसे देखिए ये भी आर ओ यार छोटे एग्जाम कहेंगे अरे यार छोटे से एग्जाम में है हम काहे पढ़ें। अब देखिए मुद्रा के अवमूल्यन का परिणाम है। देखिए यहाँ पर अवमूल्यन का क्या परिणाम होता है, तो यहाँ पर दिया रखा है देश में निर्यातों का बढ़ना और आयातों का घटना। तो देखिए ये आपने पढ़ लिया कि हाँ इस तरह से अवमूल्यन से क्वेश्चन बन सकता है, आर ओ आर ओ में पूछा गया। अब UPSC PCS में ये स्टेटमेंट के रूप में पूछ लेगा। अब देखिए ये आईएएस में भी, आईएएस में पूछा गया। अब देखिए यहाँ पर स्टेटमेंट कथन एक दिया रखा है, मुद्रा का अवमूल्यन निर्यात को बढ़ावा दे सकता है। अब देखिए इधर तो हमने पढ़ा था, देखिए अवमूल्यन क्या है, निर्यात को बढ़ावा देता है। यार अभी हम देखे थे कि हाँ अवमूल्यन से इस तरह का क्वेश्चन पूछा गया था, उसमें ये चीज़ हम लोग पढ़े थे। हाँ देश में निर्यात को बढ़ावा दे सकता है, लेकिन आयात क्या है वो घट जाता है। देखिए अब मुद्रा का अवमूल्यन निर्यात को बढ़ावा दे सकता है। देखिए स्टेटमेंट मिल गया ना, यानी कि वो क्वेश्चन जो होते हैं UPSC क्या कर देता है, स्टेटमेंट फॉर्म में दे देता है। अब यही क्या होता है, आप लोग कहते हैं कोचिंग वाले हैं इन्हीं को मिक्स करके क्वेश्चन बना देता है, आप कहते हैं अरे वाह वाह वाह, तो ये चीज़ होती है आपको किस तरह से, और ये सब आयोग के क्वेश्चन है, यानी कि आयोग किस तरह से सोचता है, किस तरह से क्वेश्चन पूछता है, उन चीज़ों को सॉल्व करेंगे तो बहुत आसानी से आप लोग पेपर क्वालिफाई कर जाएंगे। इसी तरह से ये देखिए, देखिए एक किसान जिसके पास एक से दो हेक्टेयर जोत है, जोत है उसे जाना जाता है, किस रूप में जाना जाता है, लघु किसान के रूप में जाना जाता है। एक हेक्टेयर से कम होता है तो सीमांत के रूप में जाना जाता है। अब देखिए आपने क्या पढ़ लिया, अच्छा एक से दो हेक्टेयर के बीच में होता है उसको लघु, सॉरी लघु कृषक माना जाता है। अब यही ऑप्शन में UPSC के में भी पूछा है, यही UPSC के भी एक स्टेटमेंट के रूप में पूछा। अब देखिए ये किसमें पूछा गया, तो आर ओ आर हम कहेंगे यार आर ओ आर को क्वेश्चन सर जी दे देते हैं, फिर वो हमें लगता है वन लाइनर टाइप के क्वेश्चन देती है। अरे भाई जो भी हम लोग को, हम लोग क्वेश्चन देते हैं वो इसीलिए देते हैं जिससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो। इसका उद्देश्य सिर्फ इतना होता है क्वेश्चन पेपर या फिर टेस्ट सीरीज लगवाने का, जिससे आपका एनालिसिस हो सके कि आपके कौन-कौन से टॉपिक हैं वो ज़्यादा अच्छे हैं, स्ट्रांग हैं, उसका ये उद्देश्य होता है। अब देखिए इस बार का जो पेपर 2024 का आएगा तो उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन ज़्यादा होंगे। देखिए तो इस एक तो जैसे कथन वाले, मतलब <clears throat> एक कथन सही, दो कथन सही, तीन कथन सही, चारों कथन सही, या फिर इनमें से एक कोई नहीं, इस तरह के क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे इस बार। और साथ में कथन कारण वाले भी आएंगे ही आएंगे। और यहाँ पर एक दो क्वेश्चन मतलब कुछ संख्या में इस तरह के भी हो सकते हैं एलिमिनेशन वाले, या फिर UPSC इनकी संख्या बहुत कम कर देगा, ऐसा भी हो सकता है, या फिर हो सकता है पुराने पैटर्न पर फिर से थोड़ा सा लौट करके आए, ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि एक ही बार पेपर हुआ है, अब अगली बार होगा तो ठीक से अनुमान लगाया जा सकता है। अब इसके अलावा देखिए एक मैंने इधर लिखा नहीं है, एक और होते हैं जो सूची वाले होते हैं, जैसे सूची एक और सूची दो को सम्मिलित कीजिए, सूची दो को सम्मिलित, इधर इधर इस तरह से नाम दिया रखा होगा, इधर इधर से मिलान करने के लिए या फिर दे देगा, या फिर बोल देगा निम्न में से कौन से सही मिलान है, तो वो सूची वाले। ये चार तरह के क्वेश्चन हैं जो UPSC ज़्यादा पूछता है, मतलब पूछेगा इस बार के एग्जाम में। आप लोग हैं जब आप लोग मॉक टेस्ट की जब आप लोग प्रैक्टिस करेंगे तो वहाँ पर इस तरह के क्वेश्चनों की प्रैक्टिस हो जाएगी। जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की प्रैक्टिस करेंगे तो वो यहाँ पर। तो देखिए अब आप लोगों के लिए रामबाण एक नीति दे जाते जिससे आपका पेपर क्वालिफाई हो जाए। और एक महत्वपूर्ण चीज़ और, आप लोग अगर इस वीडियो पर अगर 100 लाइक्स पूरे कर देते हैं तो जैसे जल्दी से पूरे हो जाए, एक दिन में पूरे हो जाए तो एक दिन में आप लोगों को क्लास मिल जाएंगी, अगली क्लास मिल जाएगी। पार्ट बी, पार्ट बी बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। पार्ट बी में आप लोगों को पता चलेगा कि किस तरह से हमें टेस्ट पेपर को सॉल्व करना चाहिए और इसका कैसे एनालिसिस करना चाहिए और कैसे हम इसका उपयोग करके अपनी पढ़ाई को और ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हैं और जो टॉपर्स होते हैं वो कैसे एनालिसिस करते हैं इस टेस्ट पेपर का, इस टेस्ट पेपर का आखिर करते क्या है और कितना एक खास होता है ये पता चल जाएगा। देखिए आप लोगों को 2024 के लिए क्या करना है, 2024 के लिए क्या करना है, नंबर एक सबसे इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को कम से कम 70 टेस्ट पेपर देने ही देने। कितने? 70 मॉक टेस्ट आपको देने हैं। ये जो 70 मॉक टेस्ट आपको देने हैं, फुल टेस्ट आपको देने हैं। फुल टेस्ट का मतलब है 100 क्वेश्चन उसके अंदर होने चाहिए। 100 क्वेश्चन आपको 2 घंटे के अंदर देने हैं, लाइक जैसे एग्जाम हॉल, जैसे आप एग्जाम हॉल में बैठ करके पूर्ण रूप से 2 घंटे के अंदर आप लोग देते हैं, उसी तरह से व्यवस्थित होकर के 70 टेस्ट पेपर तो लगाने ही लगाने हैं। 60 से 70 टेस्ट पेपर आपको, जिस वजह से आप उस माहौल में ढल सकें। पेपर आएगा तो ऐसा पसीना पीछे से ना लिख ले। साथ में देखिए सी सेट, सी सेट क्वालिफाई नहीं करेंगे तो आपका जीएस का कोई मतलब भी नहीं भाई। तो सी सेट के लिए डेली टाइम दीजिए। ये कुछ लोग ऐसा करते हैं यार सी सेट तो क्वालिफाई हो जाएगा, सिर्फ क्वालिफाइंग है, इसके लिए बाद के लिए छोड़ दें। वो लोग बाद के लिए छोड़ करके सबसे बड़ी अपनी ज़िंदगी की मिस्टेक कर देते हैं। वो सोचते हैं 10-15 दिन में लास्ट में हम प्रिपेयर कर लेंगे। लास्ट के लिए कभी भी सी सेट को मत छोड़िएगा, डेली समय दीजिएगा, या फिर एक दिन छोड़ करके भी आप, अगर आपका सी सेट अच्छा है तो एक दिन छोड़ करके आप लोग टाइम दे सकते हैं। और तीसरा, आपको इक्वली फोकस करना है, इक्वल फोकस करना है, मतलब समान व्यवहार करना है। आपको पता है हमारे संविधान में भी बोला गया है सभी के साथ समान व्यवहार किया जाएगा। आप अपने सिलेबस के साथ ही समान व्यवहार नहीं करते भाई, एक को ज़्यादा समय देते हैं, दूसरे को समय कम देते हैं। तो घर वाली बाहर वाली सभी के लिए समान समय देना है, तभी देखिए घर वाली भी क्या रहेंगी, खुश रहेंगी। इसके अलावा देखिए बुक्स को आपको रीड करना है, और मतलब बुक्स को पढ़ना है, क्योंकि सबसे बड़ी गलती जो है वो ये कर देते हैं हिंदी मीडियम वाले कि वो नोट्स को सिर्फ पढ़ते हैं, कोचिंग से नोट्स मिल जाते हैं उनको पढ़ लेते हैं, किसी से नोट्स की व्यवस्था करके पढ़ लेते हैं, लेकिन वो बुक को नहीं पढ़ते। UPSC के स्टेटमेंट आप देखिएगा, एनसीईआरटी से हिस्ट्री के डायरेक्ट डायरेक्ट स्टेटमेंट उठा करके पूछ लेता है, डायरेक्ट डायरेक्ट स्टेटमेंट उठा करके पूछ लेता है। और हाँ, एक चीज़ मैं बताना भूल गया था, आप लोगों को मैं बताने वाला था, जैसे आप लोग जैसे आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो हिस्ट्री में आप लोगों को जैसे हिस्ट्री है तो उसमें एशियंट हिस्ट्री जब आप पढ़ रहे हैं तो एशियंट हिस्ट्री को थोड़ा सा ज़्यादा समय देना है मेडवल की अपेक्षा। लेकिन जब आप प्राचीन भारत भी पढ़ रहे हैं तो प्राचीन भारत में आपको थोड़ा सा हड़प्पा पे फोकस करना है। फिर आपके लिए जैसे जो बौद्ध धर्म है, बौद्ध धर्म हो गया, जैन धर्म हो गया, इस पर थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना है। मौर्य काल मौर्योत्तर काल है, गुप्त काल गुप्तोत्तर काल है, इस पर थोड़ा सा फोकस कर लेना है। पूरे पर बहुत ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करना है कि वैदिक उदिक काल में बहुत फंसे हुए हैं। वैदिक काल का एक छोटा सा हिस्सा है जो आपको देख लेना है और आगे बढ़ बढ़ जाना है। और इसी तरह से मध्यकालीन <clears throat> भारत को जब आप पढ़े तो मुगल काल को थोड़े से अच्छे से पढ़ लेना। मुगल काल के साथ में आपको शब्दावलियाँ, अगर आपके पास समय कम है तो आप लोग प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत की शब्दावलियाँ पढ़ लीजिएगा। जैसे इस शब्द का मतलब क्या था, प्रशासन से संबंधित था या फिर ये राजस्व से संबंधित था या फिर किससे संबंधित था, इस शब्द का मतलब क्या है। UPSC शब्द से ही क्वेश्चन बहुत पूछती है कि ये इस शब्द का अर्थ क्या है, ये शब्द किससे संबंधित है। देख लीजिएगा आप उठा करके, आपको इसी तरह के अब वर्तमान में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और प्राचीन वो आधुनिक भारत में बहुत ज़्यादा फोकस करना है। हमारा जो फ्रीडम स्ट्रगल है उसको एकदम घोल करके पी जाना है, कतई घोल करके पी जाना है। कम से कम आठ नौ क्वेश्चन दस क्वेश्चन आधुनिक भारत से ही आ जाता है। तो यानी कि आपको मेडवल हिस्ट्री पे कम फोकस करना है, एशियंट हिस्ट्री पर भी कम फोकस करना है, लेकिन इस पर सिलेक्टेड आपको पढ़ना है, लेकिन मॉडर्न हिस्ट्री को घोल करके पी जाना है। इसी तरह से जब आप लोग ज्योग्राफी पढ़ रहे हो तो ज्योग्राफी में आप देखिए फिजिकल ज्योग्राफी और इंडियन ज्योग्राफी, तो फिजिकल ज्योग्राफी से क्वेश्चन कम पूछता है, इंडियन ज्योग्राफी से ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है, तो इंडियन ज्योग्राफी को ज़्यादा समय देना है। और जो आप लोगों के लिए जो भौतिक भूगोल होता है उस पर कम समय देना है। और भौतिक भूगोल में भी आपके लिए जो भू आकृति विज्ञान है, पहले देखिए जैसे कि खगोल विज्ञान कौन से बहुत क्वेश्चन पूछता था, लेकिन अब क्या है जलवायु विज्ञान से ज़्यादा क्वेश्चन पूछने लगा है। और समुद्र विज्ञान से भी कुछ सेलेक्टेड टॉपिक हैं <clears throat> वो आपको पढ़ लेने हैं। भू आकृति विज्ञान से अब कुछ कम क्वेश्चन पूछता है, आपको भू आकृति विज्ञान के अप्लाइड क्वेश्चन पूछ पढ़ लेने हैं। अप्लाइड क्वेश्चन मतलब जैसे ज्वालामुखी पढ़ रहे हैं तो ज्वालामुखी कहाँ कहाँ पर है विश्व में देख लेना है आपको। तो इस तरह से <clears throat> अप्लाइड, जैसे आप पर्वत पढ़ रहे हैं, <clears throat> ब्लॉक पर्वत पढ़ रहे हैं, भ्रंश घाटियां पढ़ रहे हैं, तो देख ले देख लेना भ्रंश घाटियां कहाँ कहाँ पर है, किस किस का उसका उदाहरण। ये होता है अप्लाइड ज्योग्राफी। अप्लाइड ज्योग्राफी से ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है। जब आप पॉलिटी पढ़ रहे हैं तो पॉलिटी में आप लोगों को फंडामेंटल राइट्स, प्रस्तावना हो गया, डीपीएसपी हो गया, मूल कर्तव्य हो गया, राष्ट्रपति हो गया, उपराष्ट्रपति हो गया, और हमारा सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट है, और पंचायती राज व्यवस्था है। तो इन टॉपिक्स को एकदम घोल करके पी जाना है। इसके अलावा और भी टॉपिक है, उनको थोड़ा थोड़ा सा आप लोगों को फोकस कर लेना है। मतलब केंद्र केंद्र और राज्य को अच्छे से, केंद्र सरकार राज्य सरकार में जो भी चीज़ें आती हैं, बहुत बहुत लंबा टॉपिक है ये तो मैं सब नहीं बता सकता हूँ, तो इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। लास्ट का थोड़ा सा कम पढ़, पढ़ना है। पॉलिटी में भी आपको सेलेक्टेड चीज़ें पढ़नी है।
ओके, समझ गए। इकोनॉमिक्स भी जब आप पढ़ रहे हैं तो इकोनॉमिक्स में बैंकिंग सेक्टर अच्छे से पढ़ लेना है और इसमें भी देखना है भारतीय अर्थव्यवस्था पर जो आपने इकोनॉमिक्स को पढ़ा है उसको अप्लाई करके देखिए। जैसे इन्फ्लेशन बढ़ रहा है तो इसका प्रभाव क्या पड़ेगा, भारत के ऊपर क्या पड़ेगा, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या पड़ेगा, हमारे मुद्रा कोष बढ़ गया है तो हमारे मुद्रा कोष के बढ़ने से भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा। हाँ, जैसे इन्फ्लेशन है, इन्फ्लेशन बढ़ा है तो हमारे यहाँ रोजगार पर क्या प्रभाव पड़ेगा, अगर अवमूल्यन हुआ है तो अवमूल्यन से हमारे आयात निर्यात पर क्या प्रभाव पड़ेगा, दूसरे देशों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। डॉलर है, अगर हम जो डॉलर है तो डॉलर के मूल्यों में परिवर्तन आता है तो उससे हम हमारे अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। मतलब ये क्या होता है, अप्लाइड इकोनॉमिक्स होती है। तो अप्लाइड इकोनॉमिक्स पढ़िएगा, तो अप्लाइड इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे से, जैसे आरबीआई ने किस किन्हीं नीतियों में परिवर्तन किया, जैसे रिपो रेट उसने बढ़ा दिया सब फॉर एग्जाम्पल, तो रिपो रेट के बढ़ाने से या फिर ब्याज दरों को कम करने से हमारी अर्थव्यवस्था में किस प्रकार का प्रभाव पड़ेगा, यही पूछेगा UPSC. ओके, और PCS या फिर ऐसे वनडे एग्जाम होते हैं वो पूछेगा रिपो रेट कितना कम किया, जीरो पॉइंट इतना किया, जीरो पॉइंट उतना किया, फलाना किया, ढिमका किया, वो ये पूछेगा। लेकिन UPSC पूछेगा भाई आपको नीतियां बनानी है, तो ये चीज़, तो मैं ये सारी चीज़ें बता रहा था। इन्वायरमेंट भी आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। साइंस में आपको लाइफ साइंस पर ज़्यादा फोकस करना है, लाइफ साइंस डेली साइंस होती है उस पर ज़्यादा फोकस करना है। और साइंस टेक में जो अभी वर्तमान की प्रौद्योगिकियां हैं या फिर कोई भी मिशन लॉन्च हो रहा है, सिर्फ रिसेंट रिसेंट के इवेंट हैं उनको पढ़ लेना है, उनसे संबंधित जो भी तकनीकी जैसे फाइव जी सिक्स जी, क्या बैंड होता है, बैंड क्या चीज़ होती है, वेव क्या चीज़ होती है। इसमें हम लोग इन इनविजिबल रेस की बात कर रहे हैं तो इनविजिबल रेस क्या होती है, वेव क्या होती है, वेव और रेस में क्या अंतर होता है। तो इसको क्या करना है, उन्हीं चीज़ों को पढ़ लेना है जो अभी न्यूज़ में चल रही हैं। जैसे लाईफाई क्या है, हम लोग लाईफाई की अब बात कर रहे हैं वाईफाई के बाद में, तो ये जो नई नई तकनीकी उभर रही हैं तो ये तकनीकी क्या है, जैसे कि हम लोग क्रिप्टो करेंसी, अभी आरबीआई ने भी अपनी ई ई रुपये जारी किया है तो वो भी क्रिप्टो करेंसी पे आधारित। तो क्रिप्टो करेंसी क्या है, इसकी व्यवस्था क्या होती है, कैसे संचालित होती है क्रिप्टो करेंसी, और जो आरबीआई का ई रुपी है वो किस प्रकार से भिन्न है। तो ये क्या है, ये अप्लाइड चीज़ें आप लोग पढ़ना समझ गए आप लोग। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा मैं बताना वहाँ पर भूल गया था, वैसे मुझे उधर ही बताना था ये, लेकिन कोई बात नहीं, कभी कभार हो जाता है। देखिए आपको जब भी पढ़ना है ना तो बुक को ज़रूर पढ़ना है, एटलीस्ट आपको तीन चार महीने में एक बार आपको बुक ज़रूर पढ़नी चाहिए किसी भी सब्जेक्ट की। मतलब एक सारे सिलेबस को तीन से चार महीने में एक बार बुक से ज़रूर रीड कर लेना है। भले ही आपने हाईलाइट किया है बुक से, उसी से पढ़ लीजिए, लेकिन पढ़ना ज़रूर है। और साथ पे देखिए करंट विद सिलेबस को रिवाइज करना है। मैं अभी जैसे बता रहा था, जो चीज़ न्यूज़ में आई है वही चीज़ आप लोगों को अपने सिलेबस से लिंक करके देख लेनी है। ओके, तो ये चीज़ आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। और साथ में टॉपिक्स को फुल प्रिपेयर करना है, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि आप 500 टॉपिक ना प्रिपेयर करें, 250 टॉपिक ही प्रिपेयर करें, लेकिन 250 के 250 टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर करना है। ओके, तो <clears throat> ये चीज़ है। और कम से कम प्रत्येक सब्जेक्ट के कम से कम 2000 पी बाई क्यू लगा लेना। पी बाई क्यू का मतलब क्या है, सिर्फ UPSC नहीं, UPSC के द्वारा विभिन्न एग्जाम कराए जाते हैं वो, साथ में PCS विभिन्न आसपास के जो आपके राज्यों के PCS हैं वो उठा लीजिए, साथ में R O R O type के थोड़े से उससे नीचे लेवल के उठा लीजिए, यूजीसी नेट टाइप के आपको क्वेश्चन मिल जाते हैं वो उठा लीजिए। तो इस तरह से सब्जेक्ट वाइज आपको लगभग में 2000 क्वेश्चन लगा लेने हैं। आपका पीटी 100% लिख लेगा, क्योंकि इतना कर लेंगे आपको 50 क्वेश्चन ही, जो मैंने आपको बताया जिस तरह सॉल्व करना है उसी तरह सॉल्व करना है। और नेक्स्ट वीडियो आएगी बहुत इंपॉर्टेंट, 100 लाइक जल्दी से ठोकिएगा, ना हो पाए तो अपने दोस्तों को शेयर करिएगा, 100 लाइक पूरे करिएगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा किस तरह से आप लोगों को टेस्ट सीरीज सॉल्व करनी है। अगर आप लोग यहाँ तक वीडियो देखे हैं यानी कि आप सीरियस एस्पिरेंट हैं, आप चाहते हैं कि आपका प्रीलिम्स लिख लें, तो आप इस वीडियो की बहुत ज़्यादा नीड है, क्योंकि पेपर तो टेस्ट सीरीज तो हर कोई लॉन्च कर देता है, ये नहीं बताता कैसे इसको यूज करना है, कैसे एनालिसिस करना है, स्मार्ट स्टडी क्या होती है। सब कहते हैं स्मार्ट स्टडी करो क्वालिफाई हो जाओगे। स्मार्ट स्टडी क्या है कि ऐसे मस्त एकदम हनी सिंह वाला चश्मा लगा करके, बाल ही से खड़े करके, मस्त दो चार कंप्यूटर और सामने आईपैड रख करके, ये स्मार्ट स्टडी है क्या? स्मार्ट स्टडी से तात्पर्य क्या है हम आपको बताएंगे यहाँ पर। पार्ट नंबर बी बहुत ही ज़बरदस्त आने वाला है। उम्मीद करते हैं आप लोगों को लेक्चर अच्छा लगा होगा। आप लोग इसको लाइक कर सकते हैं। पूरी डिटेल के साथ हमने बात की थी, पूरे फैक्ट के साथ में बात की थी। आप लोग जो पीछे का डेटा है जो आप देखना चाहते हैं तो आप लोग उस डेटा को देख सकते हैं, जो कि बहुत महत्वपूर्ण डेटा देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पर हम लोग कई सारे डेटा को आपको दिखाई थे, जैसे देखिए यहाँ पर कितने सारे एग्ज़ाम लोग देते हैं, फॉर्म डालते हैं, लेकिन सेलेक्ट बहुत कम होते हैं। हिंदी मीडियम की भाई बेचारी की हालत क्या है, एकदम जर्जर हालत है। तो ये भी देख सकते हैं आप, आप भी उस कैटेगरी में ना आ जाएं, परेशान ना हो जाएं, हैं डिप्रेशन में ना चले जाएं, तो आपको उस चीज़ से बचना है और कोचिंग कॉरपोरेट से भी थोड़ा बच करके रहना है। ओके, थोड़ा सा ओके, लेकिन कोचिंग वाले थोड़ी सी हेल्प कर देते हैं, वो अच्छी बात होती है। लेकिन पूरा हिंदी मीडियम वाले क्या कर लेते हैं, सत सत नमन हो जाते हैं एकदम कोचिंग के सामने कि भाई जो तुम कर दो उतना ही हम कर लेंगे, उतना ही सिलेक्शन हो जाना चाहिए। ऐसा नहीं करना है। देखिए इंग्लिश मीडियम वाले भी कोचिंग करते हैं, वो सीखते हैं कि एक, एक कोचिंग वाले क्या बता रहे हैं, उसको वो क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। हम लोग क्या करते हैं, जो कोचिंग वाले बता रहे हैं हम उसको फॉलो करते हैं, बस जो उनने बता दिया उतना कर लिया। वो लोग क्या करते हैं, उसको अप्लाई करते हैं, आगे उसको ले जाते हैं और उस तरह से चीज़ें लिंक विंक करते हैं। हम कहते हैं भाई कोचिंग ने इतना दे दिया, ये क्या है, गुरुजी हैं और इन्हीं गुरुजी के चरणों में ही सब कुछ है। नहीं, उनके चरणों में सब कुछ नहीं है भाई, आपको करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, तभी क्वालिफाई हो गए। ओके, चलिए इस लेक्चर को फिर यहाँ पर ही फिनिश करते हैं।